श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। तो कल जो है somwar ki navmi तिथि है और आपको सोमवार के दिन का ये अचूक उपाय जरूर करना है। तो आपको मात्र एक चावल के दाने और पांच बेलपत्री से ये अचूक उपाय करना है। तो पूज्य गुरु जी की कथा से ही आपको ये उपाय समझाने का प्रयास कर रहे हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो आप लोगों को क्या करना है कि साबुत चावल का एक दाना ले लेना है। साबुत मतलब जो चावल होता है, मतलब जो चावल का आप दाना लेंगे वो कहीं से भी टूटा फूटा नहीं होना चाहिए, पूरा आखा दाना होना चाहिए। उसके बाद आपको पांच बेलपत्री ले लेना है। अगर आपको बेलपत्री ना मिले तो आप मंदिर से चढ़ी हुई बेलपत्री भी धोकर उपयोग में ले सकते हैं। उसके बाद आपको एक लोटे में जल ले लेना है। उसके बाद आप ये सब सामग्री लेकर अपने पास के शिव मंदिर में, जहाँ पर आपके पास में शिव मंदिर हो, वहाँ पर आपको चले जाना है और उत्तर दिशा की ओर मुख करके आपको शिव जी के ऊपर एक चावल का दाना जो आप लेकर गए हैं वो समर्पित कर देना है। उसके बाद आपको आपके मन की मनोकामना बोल के एक एक बेलपत्री शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है। बेलपत्री इस तरीके से समर्पित करना है कि उसका चिकना भाग शिवलिंग की ओर समर्पित हो। उसके बाद जो आप लोटे में जल लेकर गए हैं वो आपको धीरे धीरे करके एक धार बनाकर शिवलिंग के ऊपर समर्पित करते जाना है। अब वो फिर मंदिर में ही पाँच मिनट बैठकर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करके अपने मन में ही अपनी मनोकामना का विचार करके आपको घर की ओर वापस आ जाना है। मात्र पाँच सोमवार इस उपाय को करने से आपके मन की सारी मनोकामनाएं, जैसे नौकरी, धन संपदा, घर का ऐसा कोई काम जो बहुत दिनों से अटक रहा हो, या घर में कलह हो, या आप घर की कामना चाहते हैं, वो सब सारी कामनाएं आपकी पूर्ण हो जाएगी और आप पर शिव जी की कृपा हमेशा बनी रहेगी। उम्मीद है ये उपाय आप समझ गए होंगे। तो इसी तरह के नए नए उपाय जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।